को स्कूश्चन से स्टार्ट करते हैं काफी इसमें दिया हुआ है कैल्कुलेट दा चार्ज केरीड वाइट 12.5 इंटो टेनिस्ट पाउर एट इलेक्ट्रॉंस ठीक है मैं सारे ही कोश्चन डिसकस कर रहा हूं ताकि एक फ्लू बन जाए तो यहां पर आपको दिया है कैल्कुल यहांबर ट्रोंस दिये हुए है आपको और नंबर आप लेक्ट्रॉंस एंट इस इकल टुबढ़ें है ट्वेल पॉंट फाइव इंट इन्टार्ज करें खेरेंगे तो यह माइनस का साइन आजाएगा और बाप कहता है किम इस एकल तो माइनस प्लस-भाइन होता है पर इन एक्स हाप इनको सिंपली करेंगे मल्टिप्लाइब करेंगे मल् тебя करेंके आपके पास आजाएगा तू इसक्षाम पर शेयुक्या नियुक्ष जो आपके बोर्ट को उसके इस तरह से स्ट्रेट बंता है तो एनी आपको लगाना है और आपके पास सबसे किसी को एशू होगा आगया होगा आपको समझते हैं लिए पोजिटिव चार्ज ऑप एक करते ही आपको पकड़ लेना है कि इसने आपको चार्ज दिया हूआ और वह भी पॉजिटीव चार्ज दिया हुए ठीक है पॉजिटीव चार्ज दिया हुआ और चार्ज लिए और आगे ही आप से कर रहे हैं कि हाउ मैनी एलेक्ट्रोंस वूड है तो बीरिमूव तो कितने एलेक्ट्रोंस आप इसमें से रिमूव करेंगे तो देखो हमारे पास नंबर आपको दे रखा है ठीक है चार्ज जो है वह आपका देरका टेंस टौपावर माइनस सेवन ठीक है इधर आजाओ आप यहां से निकालेंगे तो एन के लिए क्या करेंगे टेंस टौपावर माइनस सेवन डिवाइड वाइड वाइड यी 1.6 इंटू टेंस टौपावर माइनस नाइटींग जो होता है इसको आपको डारेक्ट याद रखना है कि इसको सौल करके कितना आएगा कितना आता है 6.25 टेंस टौपावर माइनस सैवन यह आप बिल्कुल इसको याद रखेना वन अपॉन 1.6 इंटू टेंस पार माइनस 19 जो है उसको जो आप सौल करोगे तो आता है 6.25 इंटू टेंस टौपावर एट्टीन आपके पास आ जाएगा ठीक है तो 6.25 इंटू टेंस पार एटीन आ सब्सक्राइब करेंगे तो कितना पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा उस पर कॉपर पैनी पे प्लस टेंस टौपार माइनस सेवन कूला ठीक है यहां तक यह समझ में आया या यह ला कुष्टिन भी ठीक है नेक्ट चलें आगे तो नेक्स पॉस्चिन अपना थर्ड कुष्टिन तर्ड में रखा है के लापार्टिकल्स पॉजिटिव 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 पॉजि यह एलेक्टिक चार्ज प्लस तूइप एक है थोड़ी नॉलेज आप रख लेना आगे आपके काम आएगा अल्फा पार्टिकल जो क्या होता है जो पॉजिट्व पार्टिकल होता है इसको डिनोट देखो एसे एल्फा प्लस तू करके भी डिनोट करतें इसको ठीक है और सब्सक्राइब हाँ ऐची ही हीलियम हाइट्रोजन हीलियम होता है ना पीरियोडिक टेबल में वो है यह हीलियम है इस तरह से इसको डिनोट करते हैं पॉजिटिव पार्टिकल है यह सारे इसकी नोटेशन से ठीक है और आपको जो में चीज़ घ्यान रखिए हुए कि कि इस प बारबार पोल रहा हुँ पॉजिटिव पार्टिकल है तो फ्लस टू एक पार्टिकल की बात कर रहा है एक एलफा पार्टिकल पर तो कितना हो जाएगा प्लस टू इंटू वन पॉइंट सिक्स इंटू इस पाउर माइनस नाइटीन फूल आम बाजाएगा इसको आप मंटिप्लाय कर लो तरी पॉइंट तो इन्टू इन्टू पाउर माइनस 19 कूल तो यह एक एसा पॉइंट है जो कि आपको याद रहना चाहिए तो पॉइंट ध इसलिए थोड़ा सा फास लेके चल रहा हूं फॉर्थ पॉस्चन किसने सॉल कर रहा है फॉर्थ नहीं आया तो फॉर्थ में एक तो थोड़ा सा विसे इसका ज्यादा इफेक्ट पड़ेगा नहीं यह एफ़ी लिखा हुआ है ठीक है और एफी में यह 26 और यहां पर रही है ठ इसको करेक्शन कर ले ना पॉर्ट को तो फॉर्ट कोश्चन में यह दिया हुआ आपको 26 अफी एंड 56 पीरियोडिक टेबल में इस तरह से डिनोट करते हैं जो सारे एलिमेंट से ना उनको तो यह जो 26 लिखा हुआ है यह 26 क्या डिनोट कर रहा है कोई बताएगा आप में से केमिस्ट्री में है कि यह जो है तुटिसक्स को किसको कर रहा है आपके अटोमिक नंबर को डिफ्रिंट करा थिक है किसको रिप्रेजेंट कर रहा है आपको नॉलेज है जैसे आटोमिक नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है तो इसके अंदर कितने इलेक्ट्रोन या प्रोटोन है इसके जो इसका जो नुक्लियस है उसके अंदर क्योंकि आपको कुश्चन अगर हम देखें तो इलेक्ट्रों और अब देखो यहां पर जैना आपको प्रोटोन का चार्ज दिया हुए तो प्रोटोन कहां पर होगा इस्ने चार्ज दिया हुए वन प्रोटोन पर कितना चार्ज दिया है बाधिक सिंपल करो लिखो लिखो फो सो चार्ज आप दा न्योक्लिस अगर हम यहां लिखें चार्च all right अब दान्य लेक्ष्प प्रो तो सब्सक्राइब है तो अजरु में सब्सक्राइब करोगे तो चेक करना ही आ रहा है क्या 4.16 इंटू 10 इस पाउर माइनस 18 कुला कि के सबी लोगों को करना है ना सब लोग तोड़ा ध्यान से यह आ रहे हैं तो यह आ जाएगा आपका का 4.16 इंटू 10 इस पाउर माइनस 18 आया समझ में कोई विक्त नहीं है आरहीं स्वेखें तो इस यह देख लेते हैं यह टो चार्ज्व सेवेंटिफवाइव क्लोग्राम ओफ एलेक्त्रोंस तो पिश्चन हम यह कर लेते हैं यह लेक्र आप और सेवंटीफाइव किलोग्राम ऑफ एलेक्ट्रों ठीक है वह यह दे रखा है इसने अब हमारे पास जो चार्ज निकालने का फॉर्मॉला वो तो क्या होता है क्यू इकल टू प्लस माइनस एंड होता है होता है कि नहीं होता अब इसमें मास तो कहीं पे है नहीं पर एन अग अगर कैसे भी अपन निकाल लें मतलब नंबर ओफ लेक्ट्रों तो बुझे आप चीज बताएं कि 9.1 इंटू टेनस पार माइनस 31 किलोग्राम में कितने इलेक्ट्रोंस होते हैं कितने इलेक्ट्रों होगे वन इलेक्ट्रों का मास होता है 9.1 इंटू टेनस पार माइनस 31 किलोग्राम तो 75 किलोग्राम में कितने इलेक्ट्रोंस होंगे सेटेवं 2.1 इंटू टेनस पार माइनस 31 किलोग्राम में कितने इलेक्ट्रोंन है वन इलेक्ट्रोंन है वन इलेक्ट्रोंगर्ण सब्सक्राइए तहां यह नंबर एलेक्ट्रों आपके पास आगे तो चार्ज निकाल सकती हो आपकी इसलिए मैं मैं माइनस लगा देता हूं यहां पर एंड कितना है आपका एंड की वेल्यू है वन डिवाइड बाइ नाइन पॉइंट वन इंटुट इस टुपावर माइनस थर्टी वन यह आगे आपके पास ठीक है और इस तो कितना करते हैं 75 तो यह तो आपके पास नंबर ओफ एलेक्ट्रो सब्सक्राइब कर लिया था मिले 1.3186 इंटुट इस पावर ठीक है आप लोग भी एक बर मल्टिप्लाइब करके अच्छे से देख लाना कितना जाएगा माइनस 1.3186 इंटुट इस पावर 30 पूलाव इस टेप समझ में आई या नहीं आई यह बताओ इस टेप समझ में आ अभी तक को हाँ यह मैं मान सकता हूं नॉलेज वाली बात है कि जैसे अब अलफा पार्टिकल से आपको यहां पर अगर आपको पता होता के बाई दो इसके पास दो प्रोटोन है तो आप इसको भी तो सारे कोश्चन्स जो भी कोश्चन्स डिसकस कर रहा हूं सब में आपको तो कुछ न कुछ सीखने को ही बिलेगा कुछ लर्निंग होगी कुछ नई चीजे सीखोगे कुछ ऐसा है जो केमेस्ट्री में भी आएगा आपके तो केमेस्ट्री जब आप स्टडी करोगे तो वहां बढ़िया समझना आजाएगा आपको और वैसे यहां भी कोई दिक्कत आएगी तो फिफ्ट का तो अंसर आगे अपने पास अब सिक्स्थ कोश्चन दिया हुआ है आपको सिक्स्थ कोश्चन दिया है हाओ मैनी मेगा कूलांब्स और नेगेटिव चार्ज आर प्रेजेंट इन तूप नूट्रल हाइट्रोजन गेस तो हम तो इसमें में चीज लि अग्षाइड देखा है तो इस तब हम आगे चार्ज बेंक दो निकालना है कुल मिला के बात यह चार्ज निकालना तो चांज निकालना तो फॉर्मॉला मेरे पास इसी से चार्ज निकल सकता है यह तो मुझे बता है यह बताए 1.6 निकालना है नमपर ओव उलेक्ट्रोन या नमपरों पता करने मुझे लिके안दर के यंदर है थी कहuteni थोड़ा कुछ इसके बारे में बता देता हूं के वारे में के मोल है क्या तो आपने नाइंद किलास में भी पढ़ाया वह本देशन सब्ढाइचन इनने आपको बताए थी थो सीवन फिजिकल कॉंटिटीटी इस ऐसी आप में इसक वह बता सकता है वह वह Localintit का नाम किया दा इस पीजिकल कॉंटिटी रों नंबर आम रोड क्या इंटेंसिटी ओफ लाइट पिर एक और थी सेवन क्या था वह सबस्टेंस और अमाउंट अब याद आया और अमाउंट अब सबस्टेंस की यूनिट वाल इक्वीटी मोल ठीक है तो यह अब इसमें देखा आपको क्या रखा है हाइट्रोजन गेस देरेकि है एच्टू गेस हमें एच्टू गेस एच्टू का जो मॉलिकूलेस में क्या है दो हाइट्रोजन है ठीक है दो हाइट्रोजन है तो इसमें अगर आपसे कहें कि भाई एच्टू की बात कर रहे हैं तो एच्टू के अंदर क्या होंगे एच्टू के अंदर दो ही इलेक्ट्रोन है या फिर क् होगे इसकी तो हाइट्रोजन एक अकला होता है तो पहला ही एलिमेंट है तो एक तो यह बात अपने को किलियर हो गई ठीक है अब हम बात करेते हैं यह मोल में जो दिया हुआ है ठीक है तो अगर एच्टू का अपन मॉलीकुलर वेट लिका लें अमॉलीक्यूलर लेट अब हुआ हैस्ट तो तो वेड कितना हो जाएगा इसका कुन बताएगा है बूर्ट हुआ है अब बताओ कि ऑक सिजन का मॉलीक्यूलर वेट कितना है है कि इस्टीण क्या आगे तीछे क्या है सिक्स्टीण क्या है कॉश्चन कराय था नहीं नहीं तो आपकू अक्स है एच्टू ओवाला कराय था न एस टूका का उलिक्ट ठाल deux तो कितना निकाला था था भाई तो कि सफेसे रा जोी खकी कंश्चन में помощ यसमें निकालते हैं लास्ट वाला कॉश्चन बार इसमें भी यूनिट में लिख चुई तो यह जो मॉलिकुलर वेट आप निकालते ही आता है ग्राम में ठीक है तो वन और वन तो हो जाएगा तो इसका जाएगा टू ग्राम मतलब हो गया वन मॉल कु तू ग्राम मतलब हो गया वधया यह से लेना यह सीक लेना आपकी कैमेस्टी में प्रिया यह कहीं यह टू इस यह है अगसी अगए सिक्स्पाइं यू पूंटने लो टू सब्सक्राइब यहां पर सब्सक्राइब अपना कोश्चन यह है कि हाँ मेगा कूलाम्स और प्रोटोंस और नेगेटिव चार्जार प्रेजेंट इन तो वॉल ऑफ हाइट्रोजन गेस में कितने कितना चार्ज होगा वह बताना है तो चार्ज का यानि कैसे भी करके मुझे नंबर और प्रोटों अगर पता लगे तो मैं यहां रख दूँगा और चार्ज आ जाएगा तो पहले आपको करना यह एच्टू गेस दी हुई है एच्टू गेस का आप कर लो मॉलिकुलर वेट लिकालना तो मॉलिकुलर वेट आएगा टू ग्रा तो यहां पर यह एक तीन ग्राम मिलके क्या बनाएगा वन मॉल बनाएगा और इस वन मॉल में जो नमबर ओप मॉलिकुलर वेट और तो तो ओंगे आवो ग्रादोस नंबर के बरावर ठीक है इस तरह से समझो बात को आप जो भी आपको मॉलिकुल दे रखा है उस मॉलिकु इस तो यह तो यह तो वन मॉल में यह किसम है वन मॉल में आप यहां पर लिखे कि नंबर ओप मॉलिकुल्स इंटू तो एच टू गेस कितना होगा तो इसमें कितना होगा वन मॉल में इतना है तो तो इंटो क्या करोगे 6.023 इंटो थे पावर 23 तो यह नंबर ओप लगा तो आप इसमें दो इलेक्ट्रोन है और नमबर ऑफ मॉलिकूल सब्सक्राइब इतने नमबर ऑफ मॉलिकूल से और इसमें इलेक्ट्रोन कितने दो इलेक्ट्रोन है तो इसको किससे मॉन्टिप्लाइब करते हैं मैनस् 2 इंतु इंतु 6.023 इंतु 10 इस्टो पावर 23 तो यह तो आगये आपका एन की वेल्यू आगई ठीक है और ई कितना है आपका 1.6 इन्तो तो इसको आप मंटिपलाइ करो देखो और मंटिपलाइ करोगे तो वैल्य पुछ ही आएगी उफ्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्याष्या करें हम यहां पर तो से मंटिप्लाय कर देता हूं और यहां तो आप डिवाइड करो तो यह आजाएगा तो इसे करके आपका अंसर आजाएगा ओ teak कशना आपको पुशन हो तो बताहूं अगला समझ में सबको आया समझ में कैसे तो थोड़ा समझने कोशिश करना यह मैंने यहां पर आपको एच तुँओ वाला भी एग्जाम्पल दिए ठीक है तो इस से भी आप सॉल यानि समझने के लिए जो भी आपको मोलेक्यूल दे रखा उसे मोलेक्यूलर वेट लिकालनों वह मोल को रिप्रेजेंट करेगा और वन मोल के अंदर जो नंबर आपको इस तरह से आगे तो यह अंसर आपका जैसे आप उनको किता ज्यदा तो एच्टू जो है एच्टू का अपने क्या लिकाला मोलेक्यूलर वेट लिकाला तो टू ग्राम मतलब वन मोल में नंबर ऑफ मोलेक्यूल्स किते हो गए सिक्स पॉंट जीरो टू टेडिस वार टूंटी त्री हो गए तो यह वैल्यू कई अब नंबर ऑफमें इसमें दोतरों है तो इस लिए क्या आपका राजी चाहिए 3-100 वेगा कूला यह आपका अंसर बने ठीक है समझ्भ है तो इस बोटो वाइए बार ऑखके कर दो यह फिर कोशन कोश्च पूश पूश्च है अब एक बार लाइस कोश्चन ले लिते हैं और फिनिश करते हैं इसको ना लास्ट कोश्चन है अपना सैविल कैलकुलेशिंस में थो नहीं नहीं आपके गॉंड में यह कॉष्शन आ सकता है बस यह भी आ गया तो आगके थोड़ा हार्ड मानतेयों वो लोग तो यह फ़े अदर जो 567 इतने बड़े मौल वाले कोई कोश्चन नहीं आएंगा ठीक है आपके आपके बॉर्ड में तो आपको सीखना चाहिए क्योंकि यूद्य वाला आपका चलेगा चलेगा तो आप देखना और वह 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 बहुत अलिमेंटरी इसमें तो टोटल नंबर ओफ एलेक्ट्रॉंस प्रजेंट इन हंड़ेगा वाटर तो सबसे पहले अब अब टाइम है अपना है तो आपको एट फॉर्टी थी हो रहा है आपको तो कि लास्ट कोश्चन ही है नया टॉपिक में कल से कराऊंगा तो आप मुझे बताओ एस्टिमेट आपको आपको सौल करना है यह इसको अपन तो परस एस्टिमेट ता टोटल नंबर और सेविंट कोश्चन में के रहे हैं हंड्रेड ग्राम ऑफ वाटर की बात कर रहे हैं ठीक है तो वाटर को अपन करते हैं एच टू एच टूओ का जो अपन मॉलिकुलर वेट लिका लेंगे तो तो आपके हैट्रोजन और सिक्स्टीन ऑक्सिजन के लिए आ गया तो सिक्स् ग्राम जो वाटर है उसके अंदर आ रहे हों आ रहे सिक्स पॉंट जीरो टू इंटू टेने स्टू पावर 23 एटीन ग्राम में हैं अमबर ऑफ मॉलिकुल्स ठीक है नमबर ऑफ अब एक मॉलिकुल्स आ गया तो वन ग्राम में आप लिका लोगे तो वन ग्राम में आ जाएंगे शिक्स पॉंट जीरो टू इंटू टू पावर 23 एंड डिवाइड वाइट टीन आ जाएगा ऐसे यह आप फिर हंड्रेट ग्राम में फाइंड आउट करोगे तो हंड्रेट तो यह हंड्रेट ग्राम में इतने नंबर ओ ओप मोलिकूल में एक और ऑफ फिर टो ओवन धील ओफ एक तो इस तो हम वनगाल उपर एंगटरों और सब्सक्रा होन तो टैन इलेक्ट्रोण हो जाएंगे तो वन मॉलीकूल ग्राम में इतने number of molecules है आपके यह number of molecules है तो इन number of molecules में कितने electron होगे तो number of electron अपन निकालने इसके अंदर number of electron तो number of electron कैसे आएंगे इसके अंदर 10 से अपन multiply कर दें 6.02 इंटो 10 इंटो पाव 23 डिवाइड बाइ 18 ठीक है इंटो 10 इंटो 100 ठीक है यह आगया अब q is equal to minus n लगा देंगे रखोगे 6.02 इंटो 10 इंटो पाव 23 इंटो 10 इंटो 100 डिवाइड बाइड बाइ 18 ठीक है और इसको किस से multiply करोगे इंटो 1.6 इंटो 10 इंटो पावार माइनस 19 से ठीक है तो यह पूरा आपको calculate करना है ठीक है 6.023 इंटो 10 इंटो तो यह कुछ वैल्यू आपको यह मिलेगी 5.35 लोग इन्टू 5.35 इन्टू 10 इस पावर 6 कूलाम ठीक है यह आपके पास पाइनल अंसर आज़ा ठीक है तो इस तरह से यह सारे कोश्चन्स हो जाएंगे आपके 7 कोश्चन्स हैं है ना और अच्छे कोश्चन है